नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा साल 2022 का जो सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, ये 24 अक्टूबर या 25 अक्टूबर को लगेगा। सही समय और सूतक काल भारत में कितने बजे लगेगा, गर्भवती महिलाएं जरूर करें ये काम। पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष अमावस्या तिथि को साल 2022 का दूसरा और अंतिम सूर्यग्रहण लगने जा रहा है। यह सूर्यग्रहण भारत में दिखाई देने वाला है। इस साल का पहला सूर्यग्रहण होगा जो कि 25 अक्टूबर को भारत में दिखाई देगा। साल 2022 का पहला सूर्यग्रहण 30 अप्रैल को लगा था, जो कि भारत में दृश्य नहीं था। 25 अक्टूबर दिन मंगलवार को लगने जा रहा है ये सूर्यग्रहण तुला राशि में लगने जा रहा है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साल 2022 का दूसरा सूर्यग्रहण भारत में कितने बजे दिखाई देगा, सूतक काल का समय और इस दिन बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में। खासकर गर्भवती महिलाएं जरूर करें ये काम। दोस्तों, साल 2022 का जो यानी कि दूसरा सूर्यग्रहण लगने जा रहा है और दिखाई देने वाला पहला सूर्यग्रहण ये 25 अक्टूबर को लगेगा और इसका सही समय भारतीय समय के अनुसार 25 अक्टूबर को दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट से शुरू होगा और शाम छः बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा, यानी कुल अवधि चार घंटे तीन मिनट की होगी। सूतक काल ये 25 अक्टूबर को सुबह है दो बजकर उनतीस मिनट से ही लग जाएगा, क्योंकि सूतक काल सूर्य ग्रहण का ग्रहण लगने के 12 घंटे पहले ही लग जाता है। इस हिसाब से सुबह यानी कि भोर में ही दो बजकर उनतीस मिनट से शुरू हो जाएगा और जब ये 25 अक्टूबर को शाम को छह बजकर बत्तीस मिनट पे ग्रहण समाप्त होगा, तभी इसका सूतक काल भी समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, इस दिन खास करके जैसे कि गर्भवती महिलाएं बाहर ना निकलें, खासकर गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। गर्भवती महिलाएं चाकू, सुई, कैंची, धारदार वाली वस्तुएं बिल्कुल ना छुएं और खासकर इस दिन जैसे कि भोजन वगैरह ना पकाएं और अगर लिक्विड वगैरह का इस्तेमाल करती हैं तो तुलसी के पत्ते पहले डाल लें, तुलसी अपने पास रखें और साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं को बाहर नहीं निकलना चाहिए, यानी कि आपको एक कमरे में ही रहना चाहिए। सूर्य की किरणें और सूर्य की रोशनी आप तक बिल्कुल भी ना पहुंचे, इसके लिए आप खिड़की दरवाजे सब बंद करके रख लें, क्योंकि इसका असर आपके बच्चे पर होता है। दोस्तों, बता दें कि गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल के समय जरूर करें ये काम, यानी कि आपको इस समय पूजा पाठ नहीं करना है, लेकिन आपको भगवान के मंत्रों का जाप करना है। महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, गायत्री मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्ण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें।
ग्रहण काल में आप यानी कि भजन कीर्तन करें, लेकिन पूजा पाठ ना करें, मंदिर के कपाट बंद कर दें। ग्रहण काल समाप्त होने के बाद गर्भवती महिलाएं खासकर यानी कि नहा धोकर गंगा जल का छिड़काव करें पूरे घर में। नहाने के पानी में गंगा जल डाल लें, फिर नहा धोकर स्वच्छ होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें और फिर दान जरूर करें। इस दिन गरीब जरूरतमंद लोगों को दान करें। और चाकू, सुई, कैंची यानी कि जो भी धारदार वाली वस्तुएं हैं उन्हें बिल्कुल भी ना छुएं। तो गर्भवती महिलाएं ये काम जरूर करें। दोस्तों, ये साल का दूसरा सूर्यग्रहण और दिखने वाला पहला ग्रहण है। इसका प्रभाव बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। बता दें कि ये ग्रहण हमारे भारत में यानी कि शाम को यानी कि साढ़े चार बजे के बाद ही दिखाई देगा। हालांकि ये एक आंशिक सूर्यग्रहण है, लेकिन भारत में इसका असर रहेगा। स्टार्ट हो जाएगा दो बजकर उनतीस मिनट से और समाप्त हो जाएगा छः बजकर बत्तीस मिनट पे। लेकिन इसका जो दिखाई देना है वो भारत में साढ़े चार बजे से ही दिखाई देगा। अन्य देश जैसे कि अंटार्कटिका में दिखाई देगा, अटलांटिक में दिखाई देगा और यूरोप के कुछ हिस्सों में, एशिया के पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में दिखाई देगा और अफ्रीका के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा। तो दोस्तों, आज के सूर्यग्रहण के बारे में संपूर्ण जानकारी कि भारत में ये कितने बजे से लगेगा, 24 को हो या 25 को, तो हमने आपको बताया कि 25 अक्टूबर को लगेगा। और इसका सूतक काल का सही समय भारत में कितने बजे लग रहा है, गर्भवती महिलाएं को क्या काम करना चाहिए, ये भी हमने आपको जानकारी दिया। दोस्तों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक करिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। जय शनिदेव, जय सूर्यदेव।